सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी यूट्यूब अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।
नमस्कार दोस्तों, Parishkar World में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं high court टेस्ट सीरीज। आइए हम इससे संबंधित भूगोल के कुछ प्रश्नों की चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न है मित्रों, राजस्थान को प्रशासनिक रूप से कितने भागों में विभाजित किया गया है? ऑप्शनों को देखते हैं, आठ तैतीस, आठ बत्तीस, सात बत्तीस और चौथा ऑप्शन है सात तैतीस। सबसे पहले इस प्रश्न का आंसर देखते हैं मित्रों, तो आंसर हो जाएगा डी, सात तैतीस। सामान्यतः जैसा कि मित्रों हम जानते हैं, राजस्थान को प्रशासनिक रूप से जब बांटा जाता है तो सात संभागों में और तैतीस जिलों में विभाजित किया जाता है। ये सात संभाग और तैतीस जिले किस प्रकार से हैं? मानचित्र में जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सात संभागों में पहला संभाग है मित्रों बीकानेर संभाग, जिसमें चार जिले गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू स्थित हैं। वहीं दूसरा संभाग है मित्रों जोधपुर संभाग, जिसमें जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर, जालौर, सिरोही और पाली जिले स्थित हैं। वहीं तीसरा संभाग होता है मित्रों उदयपुर संभाग, जिसमें राजसमंद, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, प्रतापगढ़, डूंगरपुर और बांसवाड़ा जिले सम्मिलित किए जाते हैं। उसके बाद है मित्रों चौथा संभाग अजमेर संभाग, जिसमें नागौर, अजमेर, भीलवाड़ा और टोंक जिलों को सम्मिलित किया जाता है। वहीं अगला है मित्रों जयपुर संभाग, जिसमें जयपुर, अलवर, दौसा, झुंझुनू और सीकर जिलों को सम्मिलित किया जाता है। उसके बाद है मित्रों छठा संभाग कोटा संभाग, जिसमें कोटा, बूंदी, बारा और झालावाड़ चार जिले सम्मिलित हैं। इसके बाद है मित्रों लास्ट और सातवां संभाग भरतपुर संभाग, जिसमें भी चार जिले सम्मिलित हैं, भरतपुर, धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर। यानी कि सामान्यतः हम देखें तो इन सात संभागों में ही तैंतीस जिले विस्तृत हैं। तो इस प्रकार से कुछ प्रश्न पहले भी पूछे गए हैं मित्रों। देखते हैं राजस्थान के तैंतीस जिलों को कितने संभागों में बांटा गया है मित्रों। वही प्रश्न है लेकिन घुमाकर पूछा गया है। यहां प्रश्न का आंसर हो जाएगा सात संभाग। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं पीटीएटी एग्जाम दो हज़ार पंद्रह में यह पूछा गया है।
अगला प्रश्न देखते हैं मित्रों, राजस्थान का कुल क्षेत्रफल है। यहां कुल क्षेत्रफल पूछा गया है सीधे सीधे। ऑप्शन देखते हैं, तीन लाख बयालीस हजार वर्ग मील। अगला ऑप्शन है एक लाख बत्तीस हजार वर्ग मील। तीसरा ऑप्शन है मित्रों दो लाख सत्यासी हजार वर्ग मील और चौथा ऑप्शन है तीन लाख अट्ठाईस हजार वर्ग मील। आपको बहुत ही सरल प्रश्न लग रहा होगा मित्रों, लेकिन आपको यहां इसकी इकाई पर ध्यान देना है। यहां इकाई जो वर्ग किलोमीटर ना होकर वर्ग मील है, अर्थात आप समझ ही गए होंगे। यहां प्रश्न का आंसर देखते हैं मित्रों, आंसर हो जाएगा एक लाख बत्तीस हजार वर्ग मील। सामान्यतः राजस्थान के क्षेत्रफल की बात करें हम तो राजस्थान का कुल क्षेत्रफल होता है मित्रों तीन लाख बयालीस हजार वर्ग किलोमीटर। अगर हम वर्ग किलोमीटर में देखें तो, वहीं इसे दूसरी इकाई में देखें वर्ग मील में तो एक लाख बत्तीस हजार वर्ग मील। अर्थात हमसे वो प्रश्न किस इकाई में पूछ रहा है, वर्ग किलोमीटर में प्रश्न पूछ रहा है तो तीन लाख बयालीस हजार हो जाएगा, जबकि वर्ग मील में प्रश्न पूछ रहा है तो एक लाख बत्तीस हजार इसका आंसर हो जाएगा। वहीं क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में अगर स्थान देखा जाए तो राजस्थान का स्थान हो जाता है पहला। इस प्रकार के कुछ प्रश्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं। देखिए, पटवार 2011 सेकंड ग्रेड 2010 में प्रश्न पूछा गया है, राजस्थान राज्य का क्षेत्रफल लगभग है। ऑप्शन देखिए आप, 2.8 लाख वर्ग किलोमीटर, 3.4 लाख वर्ग किलोमीटर। देखिए प्रश्न का आंसर है 3.4 लाख वर्ग किलोमीटर। सामान्यतः अभी हमने देखा 3.42 लाख वर्ग किलोमीटर ना लिखकर उसने लिखा 3.4 लाख वर्ग किलोमीटर। वहीं अगला प्रश्न देखिए मित्रों, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का भारत में स्थान है। यहां सीधे सीधे स्थान पूछा गया है तो स्थान हो जाएगा पहला। अगला प्रश्न देखते हैं मित्रों, राजस्थान की उत्तर से दक्षिण की लंबाई क्या है? इस प्रश्न का सबसे पहले आंसर देखते हैं। आंसर हो जाता है 826 किलोमीटर। इस प्रश्न की व्याख्या देखते हैं मित्रों। सामान्यतः यह प्रश्न है राजस्थान के उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिमी विस्तार से। सबसे पहले देखें, राजस्थान का सबसे उत्तरी बिंदु होता है कोड़ा गांव श्री गंगानगर जिले में। वहीं राजस्थान का सबसे दक्षिणी बिंदु होता है बोरकुंड गांव बांसवाड़ा जिले में। अगर हम सबसे उत्तरी बिंदु और दक्षिणी बिंदु के बीच की लंबाई देखें तो वह लंबाई होती है मित्रों 826 किलोमीटर। तो हम कह सकते हैं राजस्थान का सबसे उत्तरी दक्षिणी जो विस्तार है वह हो जाएगा 826 किलोमीटर। इसी प्रकार मित्रों दूसरा प्रश्न भी बन सकता है। देखिए राजस्थान का सबसे पश्चिमी बिंदु, सबसे पूर्वी बिंदु और इनका विस्तार भी पूछा जा सकता है। इसे भी देखते हैं। राजस्थान का सबसे पश्चिमी बिंदु होता है मित्रों कटरा गांव जैसलमेर। वहीं राजस्थान का सबसे पूर्वी बिंदु होता है शिलोन गांव धौलपुर जिले में। अगर उसी प्रकार पश्चिमी और पूर्वी क्षेत्रों को भी मिला दिया जाए तो इनके बीच की दूरी होती है आठ किलोमीटर। अर्थात यह प्रश्न भी पूछा जा सकता है। आइए मित्रों, इससे संबंधित कुछ और प्रश्न देखते हैं। जी हाँ, राजस्थान की पूर्व से पश्चिम की लंबाई है। देखिए थर्ड ग्रेड 2013 परीक्षा में यह प्रश्न पूछा गया है। यहां प्रश्न का आंसर हो जाएगा आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर। अभी हमने इसकी चर्चा भी की थी। देखिए मित्रों, अगला प्रश्न है, राजस्थान की पूर्व से पश्चिम चौड़ाई और उत्तर से दक्षिण लंबाई में अंतर है। यहां अब अंतर पूछा गया है, दोनों प्रश्नों को मिलाकर प्रश्न पूछा गया है। हम यहां अगर आंसर देखें तो आंसर हो जाएगा 43 किलोमीटर। इस प्रश्न की हम व्याख्या देखें तो पूर्व से पश्चिम में चौड़ाई होती है मित्रों आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर, वहीं उत्तर से दक्षिण में लंबाई होती है 826 किलोमीटर। इस प्रकार अगर हम इन दोनों का अंतर देखें तो इसका अंतर हो जाता है 43 किलोमीटर, यानी कि इस प्रकार प्रश्न पूछे जा सकते हैं। वहीं अगला प्रश्न है मित्रों, राजस्थान की सबसे लंबी अंतरराज्यीय सीमा किस राज्य से मिलती है? आंसर देखते हैं। जी हां मित्रों, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में से आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। इसको हम मानचित्र में अगर देखें तो राजस्थान की सामान्यतः पांच राज्यों से अंतरराज्यीय सीमा लगती है। कौन कौन से हैं? सबसे पहला है मित्रों पंजाब राज्य, जो कि उत्तर दिशा में राजस्थान से सीमा लगाता है और उसकी लंबाई है नवासी किलोमीटर। वहीं दूसरा है मित्रों हरियाणा राज्य, तीसरा है उत्तर प्रदेश जो कि पूरब में स्थित है, वहीं उसके बाद है मध्य प्रदेश जो कि दक्षिण पूरब में स्थित है और उसकी लंबाई होती है 1600 किलोमीटर। और इसके बाद पांचवा राज्य है गुजरात 1022 किलोमीटर के साथ। वहीं अगर हम सबसे बड़ी और सबसे छोटी लंबाई की बात करें तो पंजाब के साथ जैसा कि आप देख पा रहे हैं सबसे कम सीमा लगती है। वहीं सबसे लंबी सीमा हो जाएगी मित्रों मध्य प्रदेश के साथ 1600 किलोमीटर। और हमारे प्रश्न इस तरह से पूछे जाते हैं। इससे संबंधित प्रश्न देखें, एलएसए 2018, थर्ड ग्रेड 2013 और आरएसआरटीसी 2013 में प्रश्न पूछा गया है मित्रों, राजस्थान से कितने भारतीय राज्यों की सीमा मिलती है? सीधे सीधे संख्या पूछी गई है। देखिए प्रश्न का आंसर हो जाएगा पांच। वहीं अगला प्रश्न है मित्रों, राजस्थान की दक्षिणी पूर्वी सीमा पर स्थित पड़ोसी राज्य का नाम है। यहां एक निश्चित राज्य पूछा गया है, दशा दी गई है दक्षिणी पूर्वी सीमा पर। अभी हमने बात भी की थी, प्रश्न का आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न देखते हैं मित्रों, राजस्थान की अंतरराष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान के साथ लगती है। बिल्कुल सही बात है मित्रों। इसे किस नाम से जाना जाता है, इसे क्या नाम दिया जाता है? चार ऑप्शन है मित्रों, मैकमोहन रेखा, डूरंड रेखा, रेड क्लिफ रेखा और चौथा ऑप्शन है कोई नहीं। प्रश्न का आंसर देखते हैं। सबसे पहले आंसर हो जाएगा रेड क्लिफ रेखा। सामान्यतः अगर हम इनकी बात करें मित्रों भारत और पाकिस्तान के साथ जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्थित है उसे जाना जाता है रेड क्लिफ रेखा के नाम से। वहीं क्योंकि राजस्थान भारत का ही हिस्सा है तो राजस्थान और पाकिस्तान के साथ जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है उसे भी रेड क्लिफ नाम ही दिया जाता है। और इसकी लंबाई होती है मित्रों 1070 किलोमीटर, केवल राजस्थान के साथ लगने वाली अंतर्राष्ट्रीय सीमा की। वहीं हम इन बाकी तीन ऑप्शंस की बात करें मित्रों तो भारत की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वह कई देशों से लगती है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं पाकिस्तान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा को कहा जाता है रेड क्लिफ रेखा। वहीं अफगानिस्तान के साथ लगने वाली अंतर्राष्ट्रीय सीमा को नाम दिया जाता है डूरंड रेखा, जो कि बहुत छोटी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है। वहीं उसके बाद चीन के साथ लगने वाली अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा को नाम दिया जाता है मैकमोहन रेखा, जो कि सामान्यतः इस क्षेत्र से लगभग यहां तक फैली हुई है। तो इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। वहीं इससे संबंधित विगत परीक्षाओं में आए हुए प्रश्न देखते हैं मित्रों। थर्ड ग्रेड 2013, पटवार 2011 में भी प्रश्न पूछा गया है। राजस्थान की किस देश के साथ लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है? सीधा है मित्रों, कौन से देश के साथ लगती है? तो आंसर हो जाएगा पाकिस्तान। वहीं अगला प्रश्न है मित्रों, राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी लंबी है? यहां सीधी सीधी लंबाई पूछी गई है, तो आपको सीधा याद होना चाहिए। जी हां मित्रों, आंसर हो जाएगा 1070 किलोमीटर। अगला प्रश्न देखते हैं मित्रों, राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले जिले राजस्थान के किस भाग में अवस्थित हैं? यहां उनकी स्थिति देखी गई है। ऑप्शन है उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम। आंसर देखते हैं मित्रों, आंसर हो जाएगा पश्चिमी भाग। इस प्रश्न की व्याख्या देखें तो राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले जिले होते हैं मित्रों। सबसे पहला जिला होता है जैसलमेर, वहीं क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा जिला है बाड़मेर, तीसरा सबसे बड़ा जिला होता है बीकानेर, वहीं चौथा सबसे बड़ा जिला होता है जोधपुर और पांचवां सबसे बड़ा जिला होता है नागौर। अब हम इसको राजस्थान की स्थिति के अनुसार देखें तो ये पांचों ही जिले पश्चिमी राजस्थान में स्थित हैं। तो सामान्यतः हम कह सकते हैं राजस्थान के सबसे बड़े क्षेत्रफल वाले जिले पश्चिमी भाग में स्थित हैं। वहीं इससे संबंधित प्रश्नों को भी देखें मित्रों, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा और सबसे छोटा जिला क्रमशः है। प्रश्न का आंसर हो जाएगा जैसलमेर, धौलपुर। सबसे बड़ा जैसलमेर और सबसे छोटा जिला हो जाता है धौलपुर। अगला प्रश्न है मित्रों, राजस्थान में अरावली पर्वत की लंबाई कितनी है? सीधे सीधे राजस्थान में अरावली की लंबाई पूछी गई है। ऑप्शन दिए गए हैं 2400 किलोमीटर, 550 किलोमीटर, छह सौ बानवे किलोमीटर और 930 मीटर। आंसर देखते हैं मित्रों, आंसर हो जाएगा 550 किलोमीटर। वहीं इसकी व्याख्या की बात करें, राजस्थान को भौतिक रूप से बांटा जाता है चार भागों में, जिनमें से दूसरा भाग है अरावली पर्वतीय प्रदेश। अरावली पर्वत की अगर हम स्थिति विस्तार की बात करें तो अरावली पर्वतमाला गुजरात राज्य में, राजस्थान राज्य में और दिल्ली में फैली हुई है। यानी कि हम सीधा कह सकते हैं कि अरावली पर्वत राजस्थान के अलावा गुजरात में और इधर देखें तो दिल्ली में भी विस्तृत है। तो इस प्रकार अगर हम मित्रों देखें तो अरावली पर्वतमाला की कुल लंबाई कितनी होगी? तो कुल लंबाई हो जाती है छह सौ बानवे किलोमीटर। कुल से तात्पर्य है गुजरात से लेकर दिल्ली तक इसकी लंबाई होती है छह सौ बानवे किलोमीटर। जबकि अगर हम केवल राजस्थान में इसकी स्थिति देखें तो राजस्थान में इसकी स्थिति कम रहेगी। हालांकि इसका 80 प्रतिशत भाग राजस्थान में पाया जाता है, तो राजस्थान में इसकी लंबाई हो जाएगी मित्रों 550 किलोमीटर। अगला प्रश्न देखते हैं मित्रों, राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सीधे सीधे राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी पूछी गई है। ऑप्शन है गुरु शिखर, शेर, जरगा और अचलगढ़। यहां हम सामान्यतः सभी ऊंची चोटियों की बात करें, इसका आंसर हो जाएगा मित्रों गुरु शिखर। वहीं हम इन और तथ्यों की बात करते हैं तो राजस्थान की सबसे ऊंची चोटियां होती हैं। सबसे पहली है मित्रों गुरु शिखर, जो कि सिरोही जिले में स्थित है और इसकी ऊंचाई होती है मित्रों 1722 मीटर। वहीं राजस्थान की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है मित्रों शेर, वह भी सिरोही जिले में स्थित है और इसकी ऊंचाई होती है पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर। इसी प्रकार तीसरी सबसे ऊंची चोटी है मित्रों देलवाड़ा, यह भी सिरोही जिले में स्थित है और इसकी ऊंचाई होती है 1442 मीटर। और उसके बाद राजस्थान की चौथी सबसे ऊंची चोटी होती है मित्रों जरगा, और यह उदयपुर जिले में स्थित है, जबकि इसकी ऊंचाई होती है 1431 मीटर। इससे संबंधित कुछ प्रश्नों को देखें मित्रों तो देखिए आरएएस 2017, एलएसए 2016 में प्रश्न पूछा गया है, अरावली की उच्चतम चोटी है, यही प्रश्न सीधे सीधे पूछा गया है मित्रों, आंसर हो जाएगा गुरु शिखर। वहीं आप देख पा रहे हैं उद्योग प्रसार अधिकारी 2018 में प्रश्न पूछा गया है, शेर चोटी की ऊंचाई कितनी है? आपको अभी हमने बात की थी राजस्थान की दूसरी सबसे ऊंची चोटी होती है शेर, और वहां उसकी ऊंचाई पूछी गई है, तो ऊंचाई हो जाएगी पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर। वहीं अगला प्रश्न है मित्रों, पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश जो कि राजस्थान का एक भौतिक प्रदेश है, राजस्थान के कितने जिलों में विस्तृत है? यानी एक भौतिक प्रदेश में कितने जिले विस्तृत हैं वह पूछा गया है। ऑप्शन दिए गए हैं नौ, दस, ग्यारह, बारह। आंसर देखते हैं, जी हाँ, आंसर हो जाएगा बारह। राजस्थान का सबसे बड़ा भौतिक प्रदेश होता है पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश, और जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें राजस्थान के बारह जिले सम्मिलित हैं। गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू, वहीं जैसलमेर, बाड़मेर, जालौर, जोधपुर, पाली, नागौर और इसके अलावा झुंझुनू और सीकर। वहीं आप देख पा रहे हैं सिरोही जिला इसमें सम्मिलित नहीं है। इसके बाद प्रश्न है मित्रों, राजस्थान का कौन सा भौगोलिक अंचल सबसे छोटा है?
ऑप्शनों को अगर हम देखें, चार भौतिक प्रदेश ऑप्शन में दिए गए हैं, पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश, अरावली पर्वतीय प्रदेश, पूर्वी मैदानी प्रदेश और दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश। आंसर देखते हैं तो आंसर हो जाएगा दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश। सामान्यतः इस प्रश्न को हम देखें तो राजस्थान को भौतिक रूप से जो चार भागों में बांटा गया है उनके क्षेत्रफल की बात करें, पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश का क्षेत्रफल होता है इकसठ पॉइंट एक प्रतिशत राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का, यानी कि सबसे बड़ा भौतिक प्रदेश है। वहीं पूर्वी मैदान का क्षेत्रफल होता है तेईस पॉइंट तीन प्रतिशत, अरावली पर्वत प्रदेश का क्षेत्रफल होता है आठ पॉइंट सात प्रतिशत, जबकि दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश का क्षेत्रफल होता है छह पॉइंट नौ प्रतिशत। अर्थात हम इन ऑप्शंस को देखकर कह सकते हैं कि राजस्थान का सबसे छोटा जो भौतिक प्रदेश है वह होता है दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश। तो इस प्रकार मित्रों हमने high court में भूगोल से आने वाले प्रश्नों की कुछ बात की जो आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसी प्रकार मित्रों हम अगली बार मिलेंगे कुछ और प्रश्नों के साथ। धन्यवाद।
सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी यूट्यूब अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।